जय हिंद दोस्तों, Agniveer Army का फाइनली Admit Card आपका आ चुका है। देखिए दोस्तों, सोल्जर जीडी का Admit Card अभी डाउनलोड हो रहा है, बाकी ट्रेड का भी Admit Card नहीं आया है, तो इसलिए बाकी अगर आपका अदर ट्रेड है जीडी के अलावा तो आप सभी जो है परेशान ना हो, केवल जीडी ट्रेड का Admit Card यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक कैंडिडेट आपका देखेंगे, एक कैंडिडेट का आपके सामने दिखा रहे हैं, यहाँ पे Admit Card आ चुका है। यहाँ पे क्लिक करके Admit Card डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, आप सभी अपना Admit Card कैसे डाउनलोड करेंगे इस वीडियो में दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे। और एक इम्पोर्टेंट जानकारी देखिए दोस्तों, इसमें पासवर्ड आपको चेंज करना पड़ रहा है, तो इसलिए इस वीडियो को आप सभी ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आप डायरेक्ट चेक नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले पासवर्ड चेंज करना होगा, उसके बाद दोस्तों आप अपना Admit Card डाउनलोड करेंगे। तो इसे आप थोड़ा सा ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, तभी जाकर आप Admit Card डाउनलोड कर पाएंगे। जो स्टेप आपको हम बता रहे हैं उसी स्टेप को आप फॉलो कीजिएगा, आपका Admit Card डाउनलोड हो जाएगा। तो Admit Card डाउनलोड करने के लिए सिंपली आप सभी अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र या गूगल को ओपन कीजिए और यहाँ पे आपको टाइप करना है ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम। ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम गूगल में जैसे ही सर्च करेंगे आपके सामने एक वेबसाइट ओपन होकर आएगा ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम का। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ पे दोस्तों देखेंगे Admit Card का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, Agniveer army admit card download 2024, इस पर आप क्लिक कीजिए। Then दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार के पेज आएगा। देखिए दोस्तों, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पर आप सभी आ जाइएगा। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिएगा और Admit Card डाउनलोड लिंक, इसके सामने जो क्लिक here है इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान देना है थोड़ा सा, यहाँ पे J I A roll number, J I A roll number आपके फॉर्म अप्लाई जो किए होंगे तो फॉर्म अप्लाई का जो प्रिंट होगा उस प्रिंट पर आप सभी देखिएगा जे आई ए रोल नंबर आपको मिल जाएगा। तो उस जे आई रोल नंबर कुछ इस प्रकार के होगा, आर ए एच, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे होगा एम ए टी, इस तरह से कुछ जे आई ए रोल नंबर होगा। तो इसको सेम जैसा है वैसा ही आपको फिल करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये बताया गया है कि फर्स्ट टाइम जब आप लॉगिन करेंगे तो आपका डी ओ बी पासवर्ड होगा, तो यहाँ पे आप डी ओ बी अपना फिल कीजिएगा, date of birth D O B जो है उसे आप फिल कीजिएगा। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उसे जो है आपका D D M M Y Y Y इस फॉर्मेट में, जैसे कि मान लीजिए आपका डेट ऑफ बर्थ बारह आठ दो हज़ार छः है तो इस तरह से बारह जीरो आठ दो हज़ार छः यहाँ पे फिल कीजिएगा। और फिल करने के बाद दोस्तों आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है।
देखिए दोस्तों, जैसे ही आप सभी अपना जे आई ए रोल नंबर और डी ओ बी फिल करके लॉगिन करेंगे तो कुछ इस प्रकार के पेज आपके सामने ओपन होकर आएगा। अब देखिए दोस्तों, ओल्ड पासवर्ड तो आपका डी ओ बी है, अब न्यू पासवर्ड आपको बनाना है। तो न्यू पासवर्ड आप सभी यहाँ पे बना लीजिएगा। एट कैरेक्टर का आपको पासवर्ड बनाना है और पासवर्ड कुछ इस प्रकार के बनाइएगा, जैसे कि मान लीजिए आपका राहुल नेम है तो R A H at the rate one two three four, या दोस्तों इस तरह से भी बना सकते हैं R A H hash tag one two three four, यानी कि एट कैरेक्टर का होना चाहिए। इसमें एक सिंबल होना चाहिए और इसमें एक letter upper case lower case ये सभी होना चाहिए। तो कुछ इस तरह से आप पासवर्ड बना लीजिएगा। जैसे कि आपका नेम मोहन है तो एम ओ एच स्टार इस, इस तरह से दो तीन चार पाँच इस तरह से आप बना लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए हम पासवर्ड क्रिएट करते हैं, न्यू पासवर्ड, और जो पासवर्ड यहाँ पे आप टाइप कीजिएगा वही सेम पासवर्ड यहाँ पे भी आपको टाइप करना है। और इसके बाद दोस्तों चेंज जो पासवर्ड है इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। चेंज पासवर्ड पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार के मैसेज आएगा, your password has been changed successful, please log in again. तो अब फिर से आपको लॉगिन करना है जो न्यू पासवर्ड आप सभी बनाए हैं उसके थ्रू, और जो जे आई ए रोल नंबर है वो तो वही रहेगा, और न्यू पासवर्ड जो बनाए हैं उसके थ्रू आपको फिर से लॉगिन करना है। तो चलिए ओके पर क्लिक करते हैं। अब दोस्तों कुछ इस प्रकार के आएगा, तो इसे रिफ्रेश एक बार आप कर दीजिएगा। और रिफ्रेश करने के बाद दोस्तों आप सभी का जो जे आई ए रोल नंबर है उसे अब यहाँ पे फिल कीजिएगा, और यहाँ पे जो न्यू पासवर्ड बनाए है उसे फिल करके लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए दोस्तों, जैसे ही आप सभी अपना जे आई ए रोल नंबर और जो लेटेस्ट पासवर्ड आप सभी न्यू पासवर्ड बनाए हैं उसे डालकर फिल करके लॉगिन करेंगे तो कुछ इस प्रकार के पेज आएगा। अब यहाँ पे Admit Card का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कीजिए। देन दोस्तों नीचे की तरफ स्क्रॉल कीजिए और Admit Card का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कीजिए, और इसके बाद आपका Admit Card डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे डाउनलोड करते हैं। ये देखिए दोस्तों Admit Card आपका डाउनलोड हो गया। तो इस तरह से Admit Card आपको डाउनलोड करना है। ये कैंडिडेट का देख सकते हैं, एग्जाम डेट, एग्जाम शिफ्ट और एग्जाम सेंटर कहाँ पे है, सभी डिटेल्स दिए गए हैं। तो इस तरह से दोस्तों चेक कीजिए और कमेंट में बताइए कि आपका डाउनलोड हुआ या नहीं हुआ। और कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम और व्हाट्सअप या टेलीग्राम पर। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।